आज इस तरह की recipe बनाऊँगी कि अंदर से सॉफ्ट और ऊपर से कुरकुरी। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। गैस पे कढ़ाई रख देंगे और एक टेबल स्पून ऑयल डाल देंगे। अब इसमें एक छोटा चम्मच जीरा डालेंगे। तो जीरे को अच्छे से चटकने देंगे। अब इसमें एक कटोरी हम सूजी डालेंगे। तो सूजी कोई सी भी ले सकते हैं, बारीक या मोटी कोई सी भी ले सकते हैं। तो यहाँ पर आप देखिए सूजी को करीब एक मिनट हम सेंक लेंगे, ज़्यादा सूजी को नहीं सेंकना है। सूजी को एक मिनट हमने सेंक लिया है। अब चलिए इसमें डालते हैं दो कटोरी पानी। तो एक कटोरी हमें सूजी लेना है और दो कटोरी पानी डालना है। तो सूजी से जस्ट डबल। तो यहाँ पर देखिए अब इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और गैस को हम बिल्कुल लो रखेंगे, हाई नहीं करना है। एक छोटा चम्मच या स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। तो अब नमक डाल के भी अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम लगातार चलाते हुए इसको पकाएँगे। सूजी को चार मिनट हमने पका लिया है और ये देख सकते हैं आप लोग, ये बिल्कुल डो की फॉर्म में आ चुका है। डो को हम क्या करेंगे, अब इसको ढक देंगे और करीब पंद्रह से बीस मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि हमारा डो अच्छे से ठंडा हो जाए। तो चलिए जब तक स्टफिंग बनाकर तैयार करते हैं। तो गैस पे मैंने पैन रख दिया है। अब चलिए इसमें करीब एक टेबल स्पून ऑयल डालेंगे। तो यहाँ पर मैंने ऑयल डाल दिया है। ऑयल को हल्का सा गर्म होने देंगे। अब इसमें आधी चम्मच हम सौंफ डालेंगे। सौंफ से अच्छा टेस्ट आएगा, आप लोग ज़रूर डालिएगा। अब इसमें आधी टेबल स्पून हमें जीरा डालना है। अब इसमें जो हरी मिर्ची काट के रखी थी तो इसको डाल देंगे। मीठी नीम के पत्ते भी डाल देंगे। तो इनको मैंने बारीक काट लिया था। अदरक कद्दूकस करके डाल देंगे। अगर आप लोग चाहें तो इस समय पे प्याज भी डाल सकते हैं। मसालों को करीब एक मिनट हम पका लेंगे। एक मिनट मसालों को पका लिया है। अब चलिए इसमें हमने जो टमाटर काट के रखा था तो टमाटर को डाल देंगे। अब चलिए इसमें कुछ मसाले मिलाते हैं। तो सबसे पहले स्वाद अनुसार नमक डालेंगे, आधी टेबल स्पून हल्दी पाउडर डालेंगे, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे, आधी टेबल स्पून हम इसमें लाल मिर्ची का पाउडर डालेंगे। अब इन सब चीज़ों को एक मिनट करीब सेंक लेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने एक मिनट इनको पका लिया है। दो हमें बड़े साइज़ के आलू लेना है तो इनको मैंने बॉयल कर लिया था। तो देखिए इस तरीके से इनको मैश कर देंगे। अब इनको अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। आलूओं को ज़्यादा नहीं पकाना है, बस पैन में इसी तरीके से मिक्स करना है। तो यहाँ पर देखिए मैंने मिक्स कर लिए हैं, आप लोग देख सकते हैं। अब चलिए हमें क्या करना है, गैस को बंद कर देंगे। आलूओं को ठंडा होने देना है। ठंडा करने के लिए एक प्लेट में निकाल देंगे और इनको ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि अच्छे से ठंडे हो जाएँ। तो यहाँ पर देखिए हमारा डो भी तैयार हो चुका है, करीब आधा घंटा हो गया था। तो चलिए हम क्या करेंगे, इसको अच्छे से हमें मसलना है। तो हाथों में ऑयल लगा लेंगे, डो को मसल मसल के चिकना करना है। तो देखिए इसी तरीके से हमें मसलते रहना है। चार से पाँच मिनट हम आटे को अच्छे से गूँथेंगे। तो यहाँ पर देखिए हमने आटा गूँथ लिया है, आप लोग देख सकते हैं बिल्कुल चिकना हो चुका है और ये बिल्कुल डो बन चुका है। तो इसी तरीके का हमें सूजी का आटा चाहिए। तो अब हम इसको एक साइड में रखेंगे। अब चलिए हम क्या करेंगे, जो आलू की स्टफिंग थी वो ठंडी हो चुकी है।
अब क्या करेंगे, थोड़ी सी स्टफिंग इस तरीके से लेंगे और या तो आप लोग गोल आकार में बना सकते हैं या मेरे तरीके से इस तरीके से लंबा सा बना सकते हैं। तो सारी स्टफिंग का इसी तरीके से हम बनाकर तैयार करेंगे। आलू की टिक्की बनाकर तैयार कर ली है। अब चलिए हम सूजी का बैटर लेते हैं। तो देखिए जितनी हमने आलू की टिक्की बनाई उससे हमें डबल सूजी का बैटर लेना है। अब सूजी की लोई को दबाते हुए हमें इसी तरीके से बड़ा करना है। तो यहाँ पर देखिए मैंने बड़ा कर लिया है। अब चलिए हम एक आलू की टिक्की लेते हैं। बीचों बीच हम इस तरीके से रख देंगे। अब चलिए हमें इसको पैक करना है। तो हमें देखिए इस तरीके से पैक करना है। ये देखिए दबाते हुए इस तरीके से पैक कर देंगे, आलू की टिक्की बाहर नहीं निकले। तो ये देखिए इस तरीके से दबाते जाना है। अब चलिए इसको थोड़ा सा इस तरीके से हम मसल लेंगे ताकि ये आपस में घुल मिल जाए। तो यहाँ पर देखिए अब हमने कर लिया है। अब इसको हल्का सा लंबा कर लेंगे, तो हल्के हाथों से करना है। तो ये देखिए मैंने कर लिया है, हल्का सा इसको चपटा भी कर दिया है ताकि तलने में आसानी रहेगी। तो ये देखिए अब चलिए आपको दूसरा भी बनाकर बताते हैं। तो यहाँ पर देखिए फिर से हमें लोई लेना है, फिर से इसको हाथों से दबाते जाना है। और आप लोग बनाइएगा तो ये याद ज़रूर रखिएगा कि आटे को हमें अच्छे से गूँथना है। तो यहाँ पर देखिए इसी तरीके से दूसरी बार भी रख देंगे। तो ये देखिए जो बाहर निकलता है ना, तो इसको इस तरीके से दबाते जाएंगे और टिक्की को पैक करते जाएंगे। तो ये देखिए ये बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनता है, आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिए। आप लोग एक बार अपने परिवार को ज़रूर बना के खिलाइएगा, बहुत ही टेस्टी लगता है। मेरे घर में तो हर कभी बनता है, मैंने सोचा आपके घर में भी बनाए। तो यहाँ पर देखिए अब हम इस तरीके से रख देंगे। तो ये देखिए हमारी दूसरी टिक्की भी तैयार है। अब चलिए इसी तरीके से हम सारी टिक्की बनाकर तैयार करेंगे। तो यहाँ पर देखिए तलने के लिए सारी टिक्की तैयार हैं। अगर आप लोग चाहें तो इनको एयर टाइट कंटेनर में भर के फ्रिज में रख के दो तीन दिन तक आराम से तल के खा सकते हैं। आपके बच्चे स्कूल भी जाते हों तो इनको शाम के बना के रख दीजिए और सुबह जल्दी तल लीजिएगा, तो सुबह आपको परेशान भी नहीं होना पड़ेगा और आपका नाश्ता भी बन के तैयार हो जाएगा। तो यहाँ पर मैंने पैन रख दिया है गैस पे, उसमें डाल दिया है ऑयल। तो ऑयल हमने मीडियम गरम कर लिया है। गैस को हमें मीडियम ही रखना है, ना हाई करेंगे ना लो करेंगे। तो अब चलिए सारा नाश्ता इसी में डाल देते हैं। तो ये देखिए हमारा नाश्ता तलने लगा है और ये नाश्ता बहुत ही कुरकुरा बनता है और खस्ता बनता है, तो आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिए। तो सारी टिक्कियों को हमने डाल दिया है। अब चलिए इनको दो तीन मिनट पकने देते हैं। तो यहाँ पर देखिए दो से तीन मिनट हो चुके थे, हमारा नाश्ता एक तरफ से सिक चुका है। तो अब इसको इस तरीके से पलट देंगे। ये नाश्ता तलने में बिल्कुल सॉफ्ट होता है, तो आराम से आप लोग पलटिएगा। नाश्ते को उलट पलट के अच्छे से हम गोल्डन ब्राउन सेक के तैयार करेंगे। तो यहाँ पर देखिए हमारा नाश्ता सेकने लगा है, आप लोग देख सकते हैं।
तो यहाँ पर देखिए हमारा नाश्ता बनके तैयार है। अब चलिए इसको निकाल लेते हैं। तो एक चम्मच की मदद से और बड़ी झरिया ले लेंगे तो इस तरीके से रखते जाएँगे ताकि सारा ऑयल है वो कढ़ाई में चला जाए। तो ये देखिए बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनके तैयार हुआ है। अब चलिए इसको सर्व करते हैं। तो यहाँ पर मैंने प्लेट में डाल लिया है और ये देखिए हमारा नाश्ता बनके तैयार है। मैंने सॉस के साथ सर्व किया है। अगर आप लोग चाहें तो हरी चटनी के साथ भी कर सकते हैं। तो चलिए आपको एक नाश्ता तोड़ कर दिखाते हैं। तो ये देखिए अंदर से सॉफ्ट और ऊपर से कुरकुरा। तो बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनता है। आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिए। हरी चटनी के साथ खाइए, सॉस के साथ खाइए, जिसके साथ आपका मन चाहे उसके साथ खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी बनता है। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना। आप लोग चैनल पर पहली बार हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर ज़रूर कीजिए। Thank you.